कल की क्लास में मुझे एक कमेंट कमेंट आया था श्रवण कुमार जी का। तो श्रवण कुमार जी का ये कहना था कि मैम वर्ड्स हमें आते हैं पर सेंटेंस नहीं बनाना आता, तो कोई ऐसी क्लास बताओ कि शब्दों के माध्यम से हम वाक्यों की फॉर्मेशन कर सकें। तो बात तो बिल्कुल सही है, शब्द सीख के क्या करोगे जब वाक्य नहीं बनाना आएगा। तो आज की क्लास वाक्य बनाने के ऊपर होने वाली है। क्लास को शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy, मैं हूं प्रीति मैम। सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा। क्लास को शुरू करते हैं। आज की क्लास है वाउ टेक्निक के ऊपर। वर्ब और ओ डब्ल्यू को मिला करके वी ओ डब्ल्यू, इसको आप वाउ टेक्निक भी बोल सकते हैं, भाव टेक्निक भी बोल सकते हैं, आपकी मर्जी है, टेक्निक का नाम कुछ भी दे लीजिए, रिजल्ट ही सब कुछ बताता है। ये टेक्निक पढ़ के आप कितना वाक्य बना पाएंगे ये इंपॉर्टेंट होगा। आज की क्लास को शुरू करते हैं। सबसे पहले समझते हैं कि ये वाउ टेक्निक बन कैसे रहा है। वाउ वी ओ डब्ल्यू यानी कि वर्ब और ओ डब्ल्यू को मिला करके बन रहा है। वर्ब जो है वो क्रिया कहलाती है और ओ डब्ल्यू जो है वाक्य में बाकी शब्दों को हम कहते हैं, यानी कि अदर वर्ड्स की श्रेणी में ये आ जाता है। V O W verb plus other words की इसको ये इसका जो है फुल फॉर्म ये टूट करके बनता है। तो उदाहरण के लिए हम देख लेते हैं बहुत ही बेसिक सिंपल सा वाक्य जहां पर है कि मेरी मदद करो। इस वाक्य को जब हमें कन्वर्ट करना होगा इंग्लिश में तो हम क्या कहेंगे इस वाक्य को, कैसे बनाएंगे इस वाक्य को अंग्रेजी में। तो हमें दो स्टेप फॉलो करने हैं। सबसे पहला स्टेप हमारा translation नहीं होगा, सबसे पहला स्टेप हमारा मूवमेंट ऑफ द सेंटेंस होगा, जो हमारा ओरिजिनल सेंटेंस है उसका जो है फेरबदल होगा बेसिकली, ठीक है। तो मेरी मदद करो इस वाक्य को ट्रांसलेट करने के लिए आपको सिंपली इस वाक्य को दो हिस्सों में तोड़ना है, जहां पर आपको सबसे पहले वर्ब को ढूंढ के निकालना है और उसके बाद दूसरे शब्द आपको ऑटोमेटिकली मिल जाएंगे। तो इस वाक्य में मेरी मदद करो, यहाँ पर मदद जो है वो हमारा वर्ब है, यानी कि हेल्प जिसकी अंग्रेजी होती है। तो हमें मदद जो है वो मिल गई, तो ये अलग हो गया और अगला हिस्सा हमारा अदर वर्ड्स का बचा मेरी, ठीक है। तो इसको हमें क्या करना है, हमें वर्ब को वाक्य से ढूंढ करके शब्द के पहले वाक्य को वाक्य के पहले हिस्से में लेके आना है और अदर वर्ड्स को हमें वाक्य के अगले हिस्से में लेकर के चले जाना है। तो ये वाक्य जो है बन गया मदद करो मेरी, मेरी मदद करो जो है वो अब क्या बन गया है हमारे कन्वर्जन से, मदद करो मेरी, ये बन गया है। अब फाइनल स्टेप आता है जब आप इसकी translation करते हैं, जहां पर मदद करने की अंग्रेजी हेल्प होती है और मेरा मेरी मेरे की अंग्रेजी मी होती है। तो हेल्प मी, हेल्प मी। तो स्टेप वन हमारा वाक्य की अदला बदली, स्टेप टू हमारा translation, और इसी से मेरी मदद करो की अंग्रेजी बन जाती है हेल्प मी। बहुत सिंपल है, Practice कराऊंगी ढेर सारा आज ही के क्लास में, तो आपको बेहतर तरीके से समझ में आ जाएगा। दो स्टेप्स बस याद रखने हैं। उसके पहले वर्ब का एक छोटा सा रिवीजन कर लेते हैं। वर्ब किसे कहते हैं? All action words are verbs, यानी कि याद रखेंगे जो किया वही क्रिया, यानी कि वाक्य में जो भी चीज हो रही है, जो भी चीज की जा रही है, उसकी अंग्रेजी हमें बनानी है और वो ही क्रिया होगी जो चीज हो रही है वाक्य में, चाहे डायरेक्टली हो रही हो, इनडायरेक्टली हो रही हो, नो मैटर। ठीक है, वर्ब होता है खाना, खेलना, पढ़ना, हंसना, लिखना, ईट, प्ले, रीड, राइट, ये सारे वर्ब होते हैं। तो शर्त क्या है इस क्लास की? इस क्लास को सक्सेसफुली कंप्लीट करने की, साथ ही इस कॉन्सेप्ट को अच्छे से अप्लाई कर पाने की शर्त सिर्फ एक है, आपको वर्ब की लिस्ट याद होनी चाहिए। अगर आपको ये याद नहीं है तो इस क्लास का कोई मतलब नहीं रह जाएगा आपके लिए। क्लास को शुरू करते हैं। वाओ टेक्निक पढ़ रहे हैं, एग्जाम्पल्स हम लोग देखेंगे और उसको प्रैक्टिकली चेंज करके देखेंगे काम कर भी रहा है या नहीं कर रहा है। सबसे पहली बात तो हंड्रेड परसेंट काम करता है ये फॉर्मूला, बशर्ते आपको वर्ब्स याद हों अच्छी तरीके से। क्लियर? चलो तो सब अगला है पूरी तल दो। पूरी तल दो, पूरी खाते हैं ना हम लोग घर पे, पूरी बनती है जो हमारी, है ना, तो पूरी तल दो। तो इस वाक्य में सबसे पहला स्टेप है वर्ब को ढूंढ के निकालना। तो तलना जो है वो एक काम है जो इस वाक्य में हो रहा है। तो तलना हमारा वर्ब हो गया, तो वर्ब को पहले लिख लिया और हमने जो बचा कुचा शब्द है वो पीछे लिख लिया। तो अब ये वाक्य बन गया है तल दो पूरी। पूरी तल दो बन गया तल दो पूरी। अब इसकी translation होगी तलना अंग्रेजी में फ्राई कहा जाता है और पूरी को द पूरी ही कहते हैं। फ्राई द पूरी, क्या हो गया? फ्राई द पूरी। रोटी सेक दो, बहुत बेसिक वाक्य कर रहे हैं हम लोग, थोड़े बेटर वाक्य जो है क्लास के एंड की ओर करेंगे। बहुत सबसे बेसिक जो वाक्य आपको देख के ना अजनबी अजनबी महसूस ना कराएं, वो वाले वाक्य हम लोग अभी कर रहे हैं। रोटी सेक दो, रोटी सेक दो। चलिए इसको क्या करना है, वर्ब ढूंढना है सबसे पहले। रोटी सेक दो, सेकना इज द प्रोसेस जो इस वाक्य में हो रहा है। तो सेकना जो है वो वर्ब कहलाता है, वर्ब है वो सेकना, ठीक है। तो सेकना जो है सेक दो आगे रख दिया और अदर वर्ड्स को पीछे रख दिया। सेकने की अंग्रेजी होती है बेक, और रोटी सेकने की बात करी जा रही है तो रोटी की अंग्रेजी बहुत आसान है, सबको पता है, चपाती। तो बेक दी चपाती। सब्जी ले आओ, सब्जी ले आओ, वर्ब ढूंढना है वाक्य में। वाक्य में वर्ब जो है वो है हमारा लाना। क्या है? लाना। यहां पर काम क्या हो रहा है? कुछ लाने का काम हो रहा है, राइट। तो लाना हमारा क्या है यहाँ पर? हमारा यहाँ पर वर्ब है। तो ले आओ सब्जी, सब्जी ले आओ कन्वर्ट होकर के, यानी कि अगर अदल बदल होकर के क्या हो गया, ले आओ सब्जी। अब इसकी translation होगी लाना अंग्रेजी में ब्रिंग कहलाता है।
वर्ब। और क्या लाने की बात हो रही है भाई? सब्जी लाने की बात हो रही है, तो the vegetables, bring the vegetables, ये ऐसे जो है ट्रांसलेट हो जाएगा। क्लियर? समझ में आ रही है बात आपको कि कैसे सिंपल सिर्फ वर्ब अगर आपको याद है तो कितनी ब्यूटीफुली आप अंग्रेजी ट्रांसलेट कर सकते हैं। और आप जो भी लोग ने मुझे कमेंट किया था कि मैम शब्द तो पता है, श्रवण कुमार जी ने तो किया ही था, इसके अलावा और भी मैं कमेंट देखती रहती हूँ कि मैम वर्ड्स को अप्लाई करना बताओ, तो लीजिए वर्ड्स को अप्लाई करने वाली क्लास। क्लास कैसी लगी फटाफट से कमेंट करके मुझे अभी के अभी बताओ। चलो, बर्तन धो लो, अगला वाक्य है हमारा, बर्तन धो लो। तो धोने, धोना जो है यहाँ पर वर्ब है, तो ये आगे आ जाएगा धो लो बर्तन। क्या बन जाएगा? धो लो बर्तन। धोना यानी कि वॉश और बर्तन यानी कि the dishes, wash the dishes. पोछा लगा दो, पोछा लगा दो, लगाना है ना, तो पोछा लगाना पूरा का पूरा जो होता है ना वो एक, एक ही वर्ड है इंग्लिश में उसके लिए। पोछा लगाना जो है उसके लिए एक ही वर्ड है प्रॉपर इंग्लिश में, दैट इज कॉल्ड मॉप। अब पोछा लगाने के लिए बोल रहे हैं, कहाँ पोछा लगाने के लिए बोल रहे हैं? फ्लोर पे लगाने के लिए बोल रहे हैं, राइट। तो हिंदी में तो अपन फ्लोर मेंशन नहीं करते हैं क्योंकि सामने वाले को पता होता है कि कहाँ पोछा लगाने के लिए बात हो रही है। अंग्रेजी में करना पड़ेगा तो फ्लोर जो है वो यहाँ पर इनडायरेक्टली हिंदी वाले वाक्य में छिपा हुआ है, पर अंग्रेजी वाले में बाहर आ जाएगा। ये हो जाएगा मॉप दी फ्लोर। पोछा लगा दो, पोछा लगाना आ गया आगे, कुछ बचा नहीं था वर्ड, तो इनडायरेक्ट जो वर्ड था वो हमने लिख लिया फ्लोर, मॉप द फ्लोर। इसे साफ कर दो, साफ कर दो, साफ करना ये जो है वो वर्ब है जिसकी अंग्रेजी क्लीन होती है, और इसे यानी कि it, clean it, clean it. पंखा चला दो, पंखा चला दो, चलाना यहाँ पर जो है चलाना, ये जो है यहाँ पर वर्ब है, ये जो है क्रिया है यहाँ पर, तो चला दो। और क्या चलाने की बात हो रही है? पंखा। जब इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स की बात होती है तो स्विच ऑन स्विच ऑफ की हम यूज करते हैं english translation में, तो स्विच ऑन दी फैन। घर पर रहो, घर पर रहो, रहना, रहना जो है वो वर्ब होता है रहो, कहां पर? घर पर रहना यानी कि स्टे, है ना, रहना यानी कि स्टे, तो घर पर रहो, स्टे एट होम। पर्दे हटा दो, क्या है? पर्दे हटा दो, तो यहां पर काम कहां पर हो रहा है? हटाने का काम हो रहा है, तो हटा दो पर्दे। हटाना की अंग्रेजी होती है रिमूव, और पर्दे यानी कि कर्टन्स, पर्दे की अंग्रेजी कर्टन्स होती है, तो रिमूव दी कर्टन्स। इसे करो, इसे करो, कुछ करने की बात यहां पर हो रही है, तो करना जो है वो यहां पर वर्ब है, और किसको करने की बात हो रही है? इसे, तो डू इट, क्या हो जाएगा? Do it.
फिर है वहां जाओ। क्या है हमारा वाक्य? हमारा वाक्य है वहां जाओ। तो यहाँ पर काम किस चीज का हो रहा है? काम यहाँ पर जाने का हो रहा है, कहीं जाने की बात हो रही है। तो जाना यहाँ पर वर्ब है, वो आगे आ जाएगा क्योंकि वाओ टेक्निक हम लोग सीख रहे हैं। और अदर वर्ड्स हमारा बचा वहां, तो जाना की अंग्रेजी गो और वहां यानी कि देर, गो देर। मुझ पर भरोसा करो, मुझ पर भरोसा करो। तो भरोसा करना, ये यहाँ पर क्रिया हो रही है ना, भरोसा करने की बात चल रही है यहाँ पर। तो भरोसा करना है ना, यानी कि ट्रस्ट, किस पर? मुझ पर, यानी कि मी। तो ट्रस्ट मी, ट्रस्ट मी। बाहर जाओ, बाहर जाओ। तो बाहर जाना, तो क्या होगा इसमें वर्ब? जाना इसमें वर्ब है ना, तो जाओ बाहर, गो आउट, गो आउट। अंदर आओ, अंदर आओ। आना यहाँ पर वर्ब है, तो आओ अंदर, एक्सचेंज हो गया जगह। अब ट्रांसलेट करो, आना यानी कि कम, अंदर यानी कि इन या इनसाइड, तो कम इनसाइड या कम इन। खुश रहो, खुश रहो, तो रहना है ना, रहना यहाँ पर वर्ब है, राइट। और क्या रहने की बात हो रही है? खुश रहने की बात हो रही है, तो रहो खुश, बी हैप्पी। इसे दोहराओ, इसे दोहराओ, दोहराना जो है वो यहाँ पर क्रिया हो रही है, दोहराना, इसकी अंग्रेजी होती है रिपीट, तो हो जाएगा रिपीट दिस, रिपीट इट, दोनों में से कोई भी आप यूज कर सकते हैं। बाय बोलो, बोलना यहाँ पर प्रोसेस है, बोलना यहाँ पर काम है, है ना, तो बोलो बाय, बोलने की अंग्रेजी होती है से, बाय यानी कि बाय, से बाय। नहा लो, नहा लो, है ना, तो यहाँ पर आ, कुछ करने की जो बात हो रही है वो होती है आप मतलब बात आप लेते हो, है ना, आप नहाते हो, ठीक है, तो लो यानी कि टेक, और क्या नहाने की बात हो रही है, तो take a bath, take a bath, ठीक है। छुपाओ मत, छुपाओ मत, कुछ करने की मनाही की जा रही है, तो मत जो है वो मनाही को दिखा रहा है, ठीक है, तो मत छुपाओ, मत की अंग्रेजी होती है मत, जहां पर आप मना करते हैं, मत यानी कि सलाह वाला मत नहीं, जहां पर आप मना कर रहे हैं वो वाला मत, ठीक है। तो वो होता है क्या? वो होता है डोंट, डोंट है ना, डोंट हाइड, डोंट हाइड। यहां ध्यान दो, यहाँ ध्यान दो। तो ध्यान देना, ध्यान देना, इसकी अंग्रेजी होती है फोकस। क्या होती है? फोकस। तो फोकस हियर, यहाँ यानी कि हियर, यहाँ ध्यान दो, फोकस हियर। मुझे ढूंढो, मुझे ढूंढो, तो ढूंढना यहाँ पर काम है, ढूंढना अंग्रेजी होती है फाइंड। किसे? मुझे, ढूंढो मुझे, फाइंड मी, फाइंड मी। उसे बुलाओ, उसे बुलाओ, बुलाना यानी कि कॉल, है ना, कॉल। उसे, तो उसे अगर किसी मेल के लिए यूज हो रहा है तो हिम, कॉल हिम, अगर फीमेल के लिए यूज हो रहा है तो कॉल हर, ठीक है। इसे संभालो, कहेंगे संभालो इसे, संभालना यहाँ पर प्रोसेस है, काम है यहाँ पर, संभालना यानी कि हैंडल, तो handle it, handle it. Clear? तो हमने आज पढ़ी एक टेक्निक। देखो ऐसी ना बहुत सारी टेक्निक्स हैं, बहुत सारी टेक्निक्स हैं, और अगर आप मुझे कहोगे कि मैम ऐसी टेक्निक से मुझे अंग्रेजी सीखनी है तो मैं ये क्लासेस आपके लिए लाऊँगी। और इनफैक्ट मैं सोच रही हूँ क्यों ना एक कोर्स ही बना दूँ, है ना, कि जिससे ना ये कोर्स ना हम लोग फोकस्ड रखेंगे, जहाँ पर हम लोग टेक्निक की मदद से वाक्यों को ट्रांसलेट करना सीखेंगे। अरे ट्रस्ट में बहुत सारे टेक्निक्स है, ठीक है। तो अगर आपको ये क्लास चाहिए, आप चाहिए कि मैं कोर्स आपको करा दूँ सारी टेक्निक्स के ऊपर बेस्ड, या ऐसे ऐसे कोर्स करा ही दूँ, है ना, क्योंकि ये लग रहा है बहुत दिन से कोर्स भी नहीं कराया है ना। तो अगर आप चाहते हैं कि मैं कोर्स कराऊं, टेक्निक वाली कोर्स कराऊं जिसमें मैं सारी टेक्निक्स को डिस्कस करूं, तो आप जो है कमेंट करो फटाफट से। और आज की क्लास कैसी लगी ये मुझे फटाफट बताओ। क्लास अच्छी लगी है क्लास को लाइक और शेयर कर देना। आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy, मैं हूं प्रीति मैम। सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। ये चार कोर्सेज हैं, बेसिक से pro spoken English, English writing, English grammar और इंग्लिश रीडिंग की, और ये ई बुक्स हैं कुछ। ये सब कुछ आपको हमारी ऐप Sanreeti English Academy पर मिल जाता है, जहाँ पर आप जो है फ्री और पेड दोनों तरह की क्लासेस को कर सकते हैं। इसके अलावा ये नंबर है जहां पर आप संपर्क करके हम पूछ सकते हैं कि आपको कौन सी कोर्स करनी चाहिए, फ्री करनी चाहिए, पेड करनी चाहिए, ये सारी डिटेल्स मिल जाएंगी आपको। ई बुक्स हमारी इस वेबसाइट पर भी अवेलेबल हैं। ई बुक का मतलब होता है पीडीएफ वाली किताबें, तो इनको डाउनलोड करना पड़ता है, तो डाउनलोड जरूर कर लिया करें। इसके अलावा व्हाट्सएप का ग्रुप, टेलीग्राम का चैनल जरूर ज्वाइन कर लें, ताकि जब भी कोई नई क्लास आए आपको सीधे ग्रुप में मिल जाए और आप आसानी से क्लासेस को अटेंड कर पाएं। और मैं आपसे मिलूंगी आपकी अगली क्लास में, यानी कि कल। Till then thank you so much for watching, stay tuned to.